Ceramic engineering inorganic non metallic material से सेरेमिक बनाने का विज्ञान और तकनीक है। सेरेमिक मटेरियल को परिभाषित करने के लिए दर्जनों तरीके हैं, लेकिन सबसे बेहतर है कि ऐसा कोई भी उत्पाद, प्रोडक्ट, जिसको एक निश्चित आकृति देनी हो, कोई शेप देनी हो, और उसके जो पाउडर है, non-metallic inorganic material है, चाहे मिनरल ऑफिशियल से बना हो, जिसे विभिन्न प्रक्रियाओं द्वारा सेमी फिनिश्ड आइटम के रूप में परिवर्तित किया जाए। आग में तपाने मतलब उसको हीट करने पर यह सॉलिड आइटम बन जाता है। इसका स्ट्रक्चर आंशिक क्रिस्टलाइन और विट्रस होता है। सेरेमिक सामान का इस्तेमाल व्यापक रूप से घरेलू बर्तनों से लेकर स्पेसक्राफ्ट में हीट रेजिस्टेंस के रूप में किया जाता है। सेरेमिक मटेरियल का यही विशेष रूप material electrical, chemical, mechanical engineering में कई तरह के एप्लीकेशंस को बढ़ावा देता है। Ceramic engineering टेक्नोलॉजिकल एप्लीकेशंस के लिए सेरेमिक्स के कंपोनेंट हो गए, डिवाइस, मशीनों के प्रोसेसिंग व फैब्रिकेशन अथवा विभिन्न तरह के ग्लास से जुड़ी हुई है। Ceramic engineering में बैचलर लेवल पर बी टेक या बी और मास्टर लेवल पर एम टेक डिग्री कराई जाती है। इस क्षेत्र में आप पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री के साथ डॉक्टरेट भी कर सकते हैं। इससे आपको भविष्य उज्जवल बन सकता है। बीटेक इन Ceramic Engineering के लिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से फिजिक्स, केमिस्ट्री अथवा मैथ्स आदि विषयों के साथ साइंस स्ट्रीम में 12वीं पास करना जरूरी होता है। Ceramic engineering में एमटेक करने के लिए संबंधित विषय में बीटेक की डिग्री जरूरी है। इसमें प्रवेश आमतौर पर प्रतियोगी परीक्षाओं द्वारा ही होता है। कई राष्ट्रीय और क्षेत्रीय इंजीनियरिंग कॉलेजों में Ceramic Engineering पढ़ाई जाती है। इन संस्थानों द्वारा आयोजित प्रवेश परीक्षा पास करने के बाद दाखिला मिलता है। सैलरी, वेतन हर व्यक्ति और कंपनी के हिसाब से अलग अलग होता है, लेकिन शुरुआत में 3.5 लाख से 4.5 लाख रुपए का सालाना पैकेज इसमें आराम से मिल जाता है। और इसमें काम क्या रहता है? एक्सपेरिमेंटल एवं जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट की गतिविधि की योजना बनाना है, शॉप फ्लोर और प्रोसेसिंग गतिविधियों को शुरू करना है, लैब में टेस्टिंग और गतिविधियां, सेरेमिक यूनिट्स में प्रोसेस में सुधार की कार्रवाई शुरू करना, लाइब्रेरी में अध्ययन करना, एक्सपेरिमेंट क्वालिटी इंप्रूवमेंट का डाटा रिकॉर्ड करना, इस तरह के काम इसमें होते हैं। आपकी बेसिक साइंस में अच्छी पकड़ होनी चाहिए और क्रिएटिव होना चाहिए, विश्लेषणात्मक क्षमता होनी चाहिए, बेहतर करने की इच्छा शक्ति भी होनी चाहिए। और ये कोर्स आप करेंगे, जो संस्थान है उसमें बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बनारस है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, आईआईटी से मिलता है इसमें, National Institute of Technology Rourkela है, Government College of Engineering and जो सेरेमिक टेक्नोलॉजी कोलकाता है, अन्ना यूनिवर्सिटी चेन्नई है, PDA college of engineering Gulbarga है कर्नाटक। तो ये सेरेमिक में अगर आप आना चाहते हैं तो इस तरह की आपकी जो आपको जानकारी दी गई है, आपको ये कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।